वेलो फ्रेंट्स वेल्कम ट्योर ओन चैनल डेली स्टॉक तो आज हम बात करने वाले ऐसी कंपनी के बारे में जिसकी जो मिटिंग थी वह भी जस्ट कैंसल हो गई है तो उसकारण आपको मार्केट में बहुत बड़ा डाउनफोल जरूर देखने को मिला है वाद इरिकॉन इं को अपने सब्स्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्स्राइब कर दीजेगा ताकि आपके सामने हम हर दिन एक अच्छी से अच्छी कंपनी का शेर अनलेसिस ला सके उसके साथ साथ में मार्केट रिडर को भी अपडेटेड न्यूस होगी तो भी वह हम आपके सामन है वो मीटिंग और होगी अगले दिन उसकी जो एक परफेक्ट डेट है वो भी तक आई नहीं है मार्केट है बट जैसे ये न्यूस मार्केट में आई जो शेर का जो प्राइस है वो अल्मोस्ट 9% से 10% गिर चुका था और कंपनी ने 1.3 रुपीस का डिवीडेंट भी डिक करते हैं तो सेक्टर का पी कितना है 41.97 और शेर का पी कितना है 10.3 तो कि अगर मैं सेक्टर के इसाब से कंपैर करूं तो आपको एक शेर बहुत जबाद अच्छे प्राइस वेलिएशन पर आपको अभी देखने को मिल रहा है सेक्टर का जो पीबी है वो भी है 4.19 के यह देता है करेंट मार्केट प्राइस के जाब से और सेक्टर कितना है 0.93 पर सेंटेज ऑल्दो यह स्मॉल केप कंपनी है जिसका जो मार्केट के अपिलाजिशन है वह अल्मोस् 5,001 करूर पीस का और स्टॉक रेंगिंग इसकी 3.98 पे कंपनी के अगर बिजनस के बाएन है बात में तो कंपनी का बिजनस पिछले कुछ सालों से बहुत ही जाथा अच्छा चल रहा है तो बीप्रिसाइस तुरूजन 17 से लिएक कंपनी का रेवेन्य हर साल बढ़ा है कंपनी का प्रॉफिट हर साल बढ़ा है तो आपको एक अच्छा असा स्पाइक देखने को मिलता क कंपनी के प्रॉफिटिबिलिए में अच्छा रेवेन्य में 2019 से 20 को कंपेर करते है तो 2019 में जब कंपनी का रेवेन्य हुआ था 5.01,000 क्रूपीस का जो कि 2020 में बढ़कर हो चुका है 5.57,000 क्रूपीस तो कंपनी के फंडामेंटल बहुत जदा क्लियर है और बहुत जदा स्ट जैसे ही मीटिंग कैंसल हूँ इसकी जो न्यूज मार्केट में अल्मोस शेर 9% के आसपास इसमें गिनावट आपको देखने को मिलियर इस 9.4% गिर चुका है 96.34 रुपीस का असपास करेंटले में मार्केट में ट्रेड हो रहा है हम मार्केट आवर्स के बीच में न्यूज बता रहे था कि आपको क्या आपको पता चल सकी कि अब आपको इस situation में क्या करना चाहिए company fundamentally बहुत ज्यादा strong और company का dividend बहुत ज्यादा अच्छा है अगर आप long term perspective के सबसे सोचो तो अगर आप 95 के price valuation पे भी आपी share buying start करते हो तो आपको एक अच्छा सा return long term में आपको जरू होगा वो तो पूर आपके उपर होगा कि आपको इस company में निवेश करना है या नहीं करना है so hope करता हूँ कि आपको इरकॉन international limited company के बाएर में जो भी हमने market में जो news आई है वो आपको अच्छे समझ गई हो अगर आपको वीडियो अच्छी लोगे वीडियो को like share on my channel को subscribe करना ना भूलेगा अगर आपको इस वीडियो रिलेटेट या फिर कोई इस company डेट कोई doubt या फिर कोई query भी हो तो वो भी आप हमें comment section में जरू बता दीजेगा ताकि हम उसका solution आपके सामने जल्द से जल्द ला सके so thank you